ગાડી કોણ ચલાવશે?
માહિર ध्यानी ક્યાં જાય છે? ટાટા।
ટાટા. ટાટા.
दोस्तों अभी हम पालमपुर रेलवे स्टेशन जंक्शन पर जा रहे हैं। मेरी फैमिली बड़ौदा जा रही है, उन्हें रेलवे स्टेशन पर छोड़ने के लिए मैं अभी पालमपुर आया हूँ। तो आप देख सकते हैं अभी स्टेशन के बाहर हम हैं। यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरह से हमारे देश का झंडा लहरा रहा है। एस्केलेटर की मदद से अभी हम ऊपर की ओर जाएंगे और स्टेशन वन के प्लेटफॉर्म पर हमारी ट्रेन आने वाली है, तो वहाँ पर हम थोड़ी देर बैठने वाले हैं। माहिर और ध्यानी पहली बार ट्रेन में बैठने जा रहे हैं। मैं तो कई बार ट्रेन में बैठा हुआ हूँ, लेकिन अभी पिछले कई सालों से प्लेटफॉर्म पर आना नहीं हुआ, इसी वजह से यहाँ पर आकर बहुत ही अच्छा लगा हमें। माहिर ध्यानी के लिए कुछ पीने के लिए ड्रिंक्स लिए और ट्रेन आने में अभी टू आवर्स बाकी है। तब तक फैमिली के साथ फ़ोटो और वीडियो शूट करते हैं। ब्लॉग से पहले रील और शॉर्ट्स अवेलेबल होता है, इसीलिए दोस्तों अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ।
Patna via Mehsana, Ahmedabad has arrived on Palanpur platform number.
Palanpur junction आप देख रहे हैं, यहाँ की सुविधाएं आप देख सकते हैं। कई यात्रियों की ट्रेन आने में अभी समय है तो वो अभी यहाँ पर आराम फरमा रहे हैं। यहाँ पर चाय पानी नाश्ता वो सारी चीज़ें मिलती रहती है ट्वेंटी फोर आवर्स। फाइनली हमारी ट्रेन आ गई है। एसी थ्री टायर की ये ट्रेन है। मेरी फैमिली को सीट पे बिठाता हूँ और फिर हम वापस डीसा की ओर जाते हैं। आगे का वीडियो मेरी वाइफ शूट करने वाली है, तो वो भी आपको इस व्लॉग में देखने को मिलेगा। बाहर से ध्यानी माहिर दादा को गुड बाय कर रही है और अभी मैं भी नीचे उतरता हूँ और वापस घर पे जाते हैं। मेरी वाइफ और मेरी मॉम अभी रील बना रही है और ट्रेन अभी थोड़ी देर में चलने वाली है।
अभी वापस जाने के लिए भी एस्केलेटर अवेलेबल है, लेकिन हम शॉर्टकट नीचे के रास्ते से अभी घर को जा रहे हैं। सुबह के सात बजे बड़ौदा सिटी मेरी पूरी फैमिली पहुंच गई है। माहिर अभी सो रहा है, ध्यानी भी सो रही है और प्लेटफॉर्म पर अभी हम पहुंच गए हैं। बहुत ही शानदार बड़ौदा का प्लेटफॉर्म है ये। नहाने के बाद घर से कुछ नाश्ता बनाया था। अभी ध्यानी को भूख लगी है तो वो अभी नाश्ता करने के लिए बैठी है। तो नाश्ते में आप देख सकते हैं आलू की सूखी भाजी और थेपला, भाखरी और चाय के साथ नाश्ता कंप्लीट किया। बच्चों को बाहर घूमना बहुत ही पसंद है और ट्रेन में पहली बार बैठे मेरे दोनों बच्चे बहुत ही खुश हो गए। कदम नर्सरी से कुछ प्लांट्स हमने खरीदे, तो बहुत ही बड़ी नर्सरी है और भिन्न भिन्न प्रकार के यहाँ पर प्लांट्स अवेलेबल है। इनमें से कुछ प्लांट्स हमने खरीदे।
ध्यानी अभी रिक्शा में बैठी है और रिक्शा चलाने की कोशिश कर रही है, बहुत ही क्यूट लग रही है। सबको भूख लगी थी तो गुजराती थाली खाने के लिए अभी रेस्टोरेंट में आए हैं। खाने में आप देख सकते हैं यहाँ पर सलाद है, गुलाब जामुन है और कठोल, पनीर, मिक्स सब्जी, टमाटर, दाल, राइस, रोटी, ढोकला, वो सारी चीज़ें खाई। खाना बहुत ही टेस्टी था। बड़ौदा में बहुत ही सुंदर शिव जी का स्टैचू है, आप दर्शन कर सकते हैं। और कमेंट में ज़रूर से हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय भोलेनाथ लिखे। बहुत ही सुंदर स्टैचू बनाया है। अभी मेरी फैमिली अहमदाबाद मेरी मौसी के घर पर पहुंच गई है। यहाँ पर देख सकते हैं माहिर और ध्यानी मेरे छोटे भाई के खिलौने खेल रहे हैं। बहुत ही सुंदर मंदिर है और यहाँ के गार्डन में बच्चे झूले में और फिसलन में बैठेंगे। आज का शुभ संदेश, सत्य को सिद्ध करने के लिए किसी से भी जिद करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि सत्य खुद सही समय पर स्वयं सिद्ध हो जाता है। दोस्तों, अगर आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर से इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।